वेल्कम टू सपनों का रहिसे हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनों का रहिसे पेश स्वागत की करते हैं आज हम जिस मुद्दे पेश चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर केकड़ा देखना या केकड़े का मास खाना अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर केकड़ा देखे तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला जो है वो किसी ऐसे आमलात में ऐसे कामों में फंसेगा जिनकी उसे समझ नहीं आएगी क्योंकि केकड़ा एक ऐसी चीज है जिसके दान्त मू की बजाए पेट में होते हैं और इसकी टांगें और इसकी जो बाडी है वो नजर किसी और एंगल पर आती है और ये चलता और भागता किसी और तरफ को है ये इतना जहरिला ये इतना नुकसां दे तो नहीं होता लेकन इसका डर और खोफ बहुत होता है और ये पानी में भी और खुशकी पर भी धरती पर भी होता है तो अगर कोई वेक्ति सपने के अंदर केकड़ा देखे तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला धोके बाज जूटा फराडी और गलत जराए आमदन से रुपया पैसा कमाने वाला वेक्ति है जो कि दो नमबर धंदे से ज्यादा पैसा कमाता है अगर कोई वेक्ति सपने के अंदर देखे कि उसके पास बहुत सारे केकड़े हैं तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाले को दो नमबर धंदे से बहुत ज्यादा माल प्रॉप्त होगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर ये देखता है कि उसके पास बहुत सारे केकडे थे उनकी death हो गई है या उनकी मृत्यू हो गई है और इसने उनको उठा कर घर से बाहर फैंका है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला बुरे कामों से रुकेगा अच्छे काम स्टार्ट करेगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर देखे कि उसने केकडे का मास खाया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला जो है वो बुरा माल कमाएगा उसे अपनी फैमिली पर और अपने ओपर यूज़ करेगा और एक लंबे समय तक जीवत रहेगा मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ